Hello everyone, cooking time with me channel में आप सबका बहुत वेलकम. आज मैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ज़्यादा आसान ये bread se बनने वाली ऐसी मिठाई लेकर आई हूँ जिसको आप झटपट से बना सकते हैं। अगर आपके गेस्ट भी बाहर बैठे हैं तो आप आसानी से इसको किचन में जल्दी से रेडी कर सकते हैं। तो ये सिर्फ bread से बनते हैं फ्रेंड। चलिए इसको जल्दी से बनाते हैं और देखिए आप लोग पूरी रेसिपी को कि मैंने इसको बनाया कैसे है। तो मैंने कुछ bread ले लिए हैं, आपको जितना बनाना है उस हिसाब से क्वांटिटी सेट कर लीजिएगा। और bread को तोड़ करके मैंने मिक्सर जार में डाल दिया है और इसको अच्छे से पीस लेना है जार में डाल के। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से इसका बुरादा बना लिया है, पाउडर टाइप का ये बन गया है। तो इसी तरीके से आपको भी पीस लेना है इसको, बहुत ही फाइन बना है। और ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको बड़े से बर्तन में उलट लिया है। अब यहाँ पर मैं पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ इसमें। तो तीन चम्मच मैंने पिसी हुई चीनी डाल दिया है और दो चम्मच यहाँ पर मैंने मिल्क पाउडर डाला है। तो आप कोई सा भी मिल्क पाउडर डाल सकते हैं जो भी है आपके पास। और दो चम्मच मिल्क पाउडर इसलिए मैंने डाला है कि खोए की ज़रूरत नहीं है, ये खोए का काम करता है। और थोड़ा सा दूध डालिए और इस तरीके से इसका, इसको बेहतरीन सा डो के शेप में तैयार कर लीजिए। तो फ्रेंड इसको हल्का गीला ही रखिएगा, हल्का चिपचिप टाइप से रहना चाहिए। और यहाँ पर एक बर्तन लिया है मैंने, उसमें हल्का सा घी लगा लिया है। और ये पिस्ता है जिसको मैंने एकदम बारीक बारीक कट कर लिया था, तो उसको मैंने इसमें पहले लगा दिया है डब्बे में। और यहाँ पर इसको कलर देने के लिए मैंने फूड कलर का यूज़ किया है, जो मैं केक वगैरह में यूज़ करती हूँ, ये वही कलर है। तो ये देखिए मैंने इसको इस तरीके से येलो कर लिया है। आप कोई भी कलर चाहें तो डाल सकते हैं, मैंने येलो किया है इसको। तो इस तरह से सेट कर लिया है। तो सेट करके 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिएगा तो अच्छे से ही सेट हो जाएगा। तो 10 मिनट बाद मैंने इसको निकाला है। देखिए बहुत ही मज़े से ये सेट हो गया है फ्रेंड। तो ना ही आपको चूल्हा ऑन करने की ज़रूरत है, ना ही घंटों पकाने की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से कुछ ही मिनट में ये बन के तैयार हो जाते हैं। तो bread तो वैसे भी अगर एक्स्ट्रा घर में बच ही जाते हैं तो फिर उसके लिए सोचना पड़ता है कि अब इस bread का क्या करें। तो कुछ करने और सोचने की ज़रूरत नहीं है, bread से बहुत सारी चीज़ें बनती हैं फ्रेंड। तो सबसे अच्छी से चीज़ ये है कि यहाँ पर हर तरह की आप मिठाई बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैंने ये मिठाई आपको बताई है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और जब मैं इसको बना रही थी तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इसकी खुशबू आ रही थी। मैं आपको क्या बताऊं, जब आप बनाएंगे तो आपको खुद ही समझ आएगा। और प्लीज़ फ्रेंड मेरी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आप इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि कमेंट्स मुझे पढ़ने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत खुशी मिलती है, सुकून मिलता है कमेंट्स पढ़ने में। तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और मेरी वीडियो कैसी लगी आप सबको, मेरी हर वीडियो आपको कैसी लगती है इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। और चलिए मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।